दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने फोन पर आने वाले सभी incoming calls को कैसे बन करते हैं लेकिन फोन के अंगर internet चलता रहेगा जी हाँ दोस्तो आपके फोन में net on रहेगा आप online पढ़ाई कर सकते हो, game खेल सकते हो, youtube, facebook, instagram और whatsapp को भी चला सकते हो लेकिन आपके फोन पर कोई भी incoming call करके आपको परसान नहीं कर पायेगा क्योंकि आपके फोन का सभी incoming call बंध हो जाएगा कोई भी आपके number पर call करेगा तूसे आपका number या तो invalid बताएगा या फिर आपका number switch up बताएगा और इसके लिए दोस्तों आपको अपने फोन के अंदर कोई भी application डाउनलूड नहीं करना है सब कुछ मैं आपको like करकर दिखाऊंगा तो वीडियो को पूरा end तक देखना और साथ में like, share और subscribe जरूर कर देना तो आईए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं तो आईए दोस्तों आप मैं आपको बलाता हूँ कि कैसे आप अपने फोन पर आने वाले सभी incoming calls को बन कर सकते हो लेकिन आपके फोन में internet चलता रहेगा अब ही दोस्तों आप देख सकते हो मेरे इस फोन पर एक incoming call आ रहा है लेकिन दोस्तों आभी मैं इस phone के अंदर एक setting करूंगा और सारे incoming calls बंद हो जाएंगे लेकिन मेरे इस phone के अंदर internet चलता रहेगा तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है सबसे पहले आपको अपने phone में dialer को open करना है और यहाँ पे आपको एक secret code को dial करना है यहाँ पे दोस्तों आपको type करना है star two one star इसके बाद आपको type करना है one two three four five six seven eight nine zero और last में hash लगा देना है star two one star उसके बाद एक से लेकर zero तक और last में hash लगाना है और इसे आपको उसी sim से dial करना है जिसके सभी incoming calls को आप बन करना चाहते हो यहाँ पे code start हो जाएगा इसे चलने देना है कुछ second के लिए wait करना है और आपके phone के screen पे एक pop up message आएगा इस तरह से call forwarding registration was successful यह message आने का मतलब दोस्तों यह है कि आपके phone का सभी incoming calls बंद हो चुका है अब चलिए मैं आपको यहाँ पर live example दिखाता हूँ देखिए मैं इस phone पर call करता हूँ देखिए आपको क्या सुनने को मिलेगा तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो इस phone का सभी incoming call बंद हो चुका है इसके बाद मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ देखिए मेरे phone के अंदर net on है अब मैं यहाँ पर youtube को open करता हूँ और दोस्तों आप यहाँ पर देखिए मेरे phone के अंदर youtube चल रहा है मैं shots को open कर लेता हूँ आप देख सकते हो मेरे phone के अंदर internet चल रहा है लेकिन मेरे phone में सभी incoming calls बंद हो चुके हैं तो इस तरह से दोस्तों आप अपने phone पर आने वाले सभी incoming calls को बंद कर सकते हो अब दोस्तों चलिए मैं आपको बदाता हूँ कि अगर आपको अपने phone के सभी incoming calls को दुबारा चालू करना हो उससे on करना हो तो आप कैसे करोगे तो इसके लिए दोस्तों फिर से आपको अपने phone में dialer को open करना है और यहाँ पे फिर से आपको एक code dial करना है इस बार दोस्तों आपको यहाँ पे dial करना है double hash to one hash यह tap करके उसी सीम से आपको dial कर देना है code start हो जाएगा कुछ second के लिए wait करना है फिर से आपको यहाँ पे एक pop up मेंसे देखने को मिलेगा इस तरह से call forwarding eraser was successfully इसका मतलब यह है कि आपने अपने phone के जो सभी incoming calls बन किये थे वो दुबारा से चालू हो गया है मैं यहाँ पे आपको live example दिखाता हूं देखिए अब मैं phone करता हूं अभी दोस्तों आप देखो इस phone पे incoming call आ रहा है मतलब के इस phone के अंदर incoming call चालू हो गया है तो इस तरह स दोस्तों आप अपने phone पर आने वाले सभी incoming calls को बन कर सकते हो उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो इंफर्मेटिव लगा हो तो आप इसे लाइक और शेर कर देना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेना Facebook पे देख रहे हो तो आप मेरे Facebook पेज को लाइक और follow कर लेना